Welcome to online Guruji classes. Guys, आज के इस लेक्चर पे मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहा हूं SSC CGL 2018 के लिए क्या स्ट्रेटजी आप लोगों को फॉलो करनी चाहिए कि आप लोगों का एग्जाम पे सिलेक्शन हो जाए। साथ ही साथ मैं आप लोगों के साथ एक और पॉइंट डिस्कस करना चाहता हूं इस लेक्चर में कि आप लोग क्या गलती कर रहे हैं जिसके कारण कि आप लोगों को का एग्जाम पे सिलेक्शन नहीं हो रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मैं आज आप लोगों के साथ इस लेक्चर में इसे डिस्कस करूंगा। <clears throat> आप सभी को पता है कि CGL exams की मैं बात करूं तो इस पे एक प्री एग्जाम्स होता है आप लोगों का पहले, उसके बाद मेंस होता है, उसके बाद मेंस के बाद आप लोगों का एक डिस्क्रिप्टिव एग्जाम्स होता है 100 नंबर का। क्लियर। मेंस पे भी आप लोगों के स्टैट्स का भी एक एग्जाम होता है और अगर कोई असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की प्रिपरेशंस कर रहा है तो उसके लिए भी एक एग्जाम होता है। क्लियर। उसका हम डिस्कस नहीं करेंगे, यहाँ पर हम एक जनरल स्टूडेंट के लिए डिस्कस करेंगे कि अगर वो SSC CGL का एग्जाम दे रहा है तो क्या होता है। सी, इंग्लिश पे सबसे पहले आप लोगों का प्री होता है। प्री आप लोगों का <clears throat> 200 marks का होता है, राइट। क्लियर। इंग्लिश पे आप लोगों के 25 क्वेश्चंस होते हैं, हर क्वेश्चन 2 नंबर के होते हैं तो ये 50 मार्क्स का हो जाता है। सिमिलरली मैथ्स पे भी आप लोगों के 25 क्वेश्चंस होते हैं, ये 50 नंबर के हो जाते हैं। गाइस, रीजनिंग पे आप लोगों के 25 क्वेश्चंस होते हैं, ये भी आप लोगों के 50 मार्क्स हो जाता है। और जीके में भी आप लोगों के 25 क्वेश्चंस होते हैं, ये भी 50 नंबर का आता है। तो टोटल आप लोगों का प्री जो होता है गाइज वो आप लोगों का 1 घंटे का एग्जाम होता है। इस पे टोटल 100 क्वेश्चंस होते हैं और टोटल ये 200 मार्क्स का पेपर होता है। क्लियर। ओके, अगर मेंस की बात करूं तो मेंस पे मैथ्स पे आप लोगों के 100 क्वेश्चंस होते हैं और ये 200 मार्क्स का होता है। और इंग्लिश पे आप लोगों के 200 क्वेश्चंस होते हैं और ये 200 मार्क्स का होता है। अगर कोई CGL की प्रिपरेशन पहली बार कर रहा है और उसे ये नहीं पता कि मार्क्स कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर स्ट्रेटजी बताने से पहले ये बता दे रहा हूँ। क्लियर। वैसे आप लोगों के डिस्क्रिप्टिव में इंग्लिश और हिंदी होते हैं, ठीक है। इस पे आप लोगों को एसे, नोट मेकिंग, पैराग्राफ्स ये सब आते हैं और या तो आप लोग इंग्लिश पे ऑप्ट कर सकते हो एग्जाम को या हिंदी पे ऑप्ट कर सकते हो। और टोटल ये आप लोगों का होता है 100 मार्क्स का।
क्लियर? अच्छा, अब गाइस सबसे पहले यहां पर समझने की कोशिश करो हर टॉपिक का इंपॉर्टेंस क्या है, एग्जाम्स पे रेलेवेंस क्या है किसी सब्जेक्ट का। अगर मैं यहां पर बात करूं तो आप लोगों का मैथ्स कितने मार्क्स का आ रहा है टोटल एग्जाम पे? मैथ्स गाइस सी डिस्क्रिप्टिव को तो अलग ही रख दो अभी, ठीक है, हम लोग प्री और मेंस का डिस्कस करते हैं। तो आउट ऑफ 600, ठीक है, मेंस 400 का हुआ, 200 and 200, 400। Out of this 600 maths आप लोगों का 250 मार्क्स का आता है आउट ऑफ this 600। English कितने नंबर का आता है? इंग्लिश आता है गाइज आप लोगों का 250 आउट ऑफ this 600। 200 number mains पे होते हैं, 50 नंबर आप लोगों के प्री पे होते हैं। क्लियर? अच्छा, रीजनिंग कितने नंबर की होती है? रीजनिंग होती है आप लोगों की 50/600। और जीके का जो सेक्शन है ये आप लोगों का कितना होता है गाइज? ये होता है आप लोगों का 50/600। ठीक है, अगर मैं परसेंटेज में बात करूं तो मैथ्स का एग्जाम आप लोगों के लिए होता है टोटल 250/60 निकाल दो तो ये लगभग लगभग आप लोगों का 41 पॉइंट कितना आएगा 66% का मैथ्स होता है। इंग्लिश होता है 41.66% का, रीजनिंग होता है आप लोगों का सिर्फ 8.33% का, जीके होता है आप लोगों का 8.33% का। गाइज इसे यहां पर जरूर से इसके इंपॉर्टेंस को आप लोग समझे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं देखूं तो मैथ्स और इंग्लिश मिलके आप लोगों का मोर देन 83% कवर करता है और रीजनिंग और जीके मिलके लगभग लगभग 16.5% को कवर करता है। अब प्रॉब्लम क्या हो रहा है गाइस, लोग कैसे आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो कि आप लोगों की प्रिपरेशन कहां पर आप लोग गलत जा रहे हो, मैं वो भी आप लोगों को साथ डिस्कस करूंगा और क्या अप्रोच होना चाहिए वो भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। सी गाइस, अब हो क्या रहा है, अगर मान लो मेरे पास टोटल 6 घंटे का टाइम है दिन भर में, ठीक है, 6 घंटे क्या, चलो आप बहुत ही स्टूडियस हो, बहुत मेहनती हो, तो मैं मान लेता हूं मेरे पास दिन भर में 8 घंटे का टाइम है, मैं 8 घंटे पढ़ाई कर रहा हूं। क्लियर? मैं दिन भर में 8 घंटे की पढ़ाई कर रहा हूं। क्लियर? अच्छा, 8 घंटे भी सी, अगर आप लोग जॉब भी कर रहे हो तो 8 घंटे देना भी मुश्किल है। अगर आप जॉब कर रहे हो तो मैं मानता हूं कि इसे सुबह 2 घंटे दे दिए और शाम को 4 घंटे दे दिए, तो मैक्सिमम आप 6 घंटे ही दे सकते हो। सपोज करो से आप 8 घंटे ही दे रहे हो, घर पे रह के प्रिपरेशन कर रहे हो, 8 घंटे में आप गाइस बच्चे लोग क्या कर रहे हैं, सी जीके आप लोगों का कितने नंबर का आ रहा है, 8.33% का जीके है बस, ठीक है। 8.33% के लिए इस पे भी अगर मैं बात करूं, जीके में आप लोगों के 25 क्वेश्चन है, ठीक है, 25 क्वेश्चन टोटल है। इस 25 क्वेश्चन में आप लोगों के science, history, economics, current affair, ठीक है, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सारे टॉपिक और जनरल साइंस, मतलब एक जनरल नॉलेज जिसे बोलते हैं हम जीके, ये सारे आने हैं, ठीक है। अब लोग क्या कर रहे हैं, लोग सी आप लोग कहां पर गलती कर रहे हो कि इस 8 घंटे में से बच्चा खाली इस करंट अफेयर के सेक्शन के लिए जिस पे कि से जीके के 25 में से मैं सपोज मान भी लेता हूं कि 3 क्वेश्चन या 4 क्वेश्चन से ज्यादा नहीं आएंगे, क्लियर। वो क्या कर रहा है, इस 8 घंटे में से बच्चे 1 घंटे करंट अफेयर्स पे वीडियोस देख रहे हैं और वहां पर अपना टाइम कंप्लीटली वेस्ट कर रहे हैं वीडियोस देखने में, ठीक है। करंट अफेयर्स के आप लोग वीडियोस देख रहे हैं गाइस, जो लोग वीडियोस देख के करंट अफेयर्स की प्रिपरेशन कर रहा है वो बिल्कुल गलत कर रहे हो आप लोग। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों ने क्या करना चाहिए। सी अच्छा, अब इन 3-4 मार्क्स के लिए आप लोग 1 घंटा दिन भर वेस्ट कर दे रहे हो, ठीक है। वीडियोस देख रहे हो, उसे नोट डाउन कर रहे हो, ठीक है, आराम से 1 घंटा यहाँ पे इस 8 घंटे में से 1 घंटा आप लोग ये 3 से 4 नंबर के लिए वेस्ट कर दे रहे हो, ठीक है। उसके बाद जीके में आप लोग क्या कर रहे हो, बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हो, ठीक है। मैं बता रहा हूं आप लोगों को, जीके ऐसा टॉपिक है ना, सपोज आप इस 8 घंटे में से कंप्लीट 8 घंटे भी जीके को दोगे ना, तब भी इस 25 क्वेश्चन में से आप लोग 20 क्वेश्चन ही कर पाओगे, ठीक है। एक्सेप्शनल्स are always there कि जो पूरे करके आ जाएंगे, बट इस 25 में से आप लोग 20 क्वेश्चन ही कर पाओगे, ठीक है। अगर ये 8 के 8 घंटे भी आप लोग यहां पर दे देते हो तो, ठीक है, फायदा क्या होगा उससे। अगर मैं इस 8 और सपोज ऐसा भी केस है कि आपने इस 8 घंटे में से जीके को कुछ भी नहीं दिया ना, तब भी उन 25 में से 6 से 7 क्वेश्चन आप लोग सही कर दोगे। इतना तो सभी का आईक्यू रहता है कि इतने क्वेश्चंस तो आप लोग सही कर दोगे। तो जीके के लिए क्या होनी चाहिए, आप लोगों की प्रिपरेशन के लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, मैं आप लोगों को बता देता हूं। सी करंट अफेयर्स के लिए आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ो गाइज, उससे आप लोगों को बहुत फायदा होगा, ठीक है। न्यूज़पेपर पढ़ो या मैगजीन पढ़ो, क्यों? क्योंकि उससे आप लोगों का करंट अफेयर्स, SSC में जो करंट अफेयर्स आएगा ना आपका, वो इतना डीप नहीं पूछता, वो बहुत ही ऊपर से पूछेगा आप लोगों से करंट अफेयर्स। अगर आप न्यूज़पेपर के आप लोग हेडलाइन भी पढ़ते हो ना, वहीं पर आप लोगों को मिल जाएगा, या आप लोग न्यूज़ देखते हो खाली टाइम में, उससे भी आप लोग बता सकते हो, ठीक है। वो डीप आप लोगों से नहीं पूछता SSC CGL में, ठीक है। चलो बैंक PO के एग्जाम में थोड़ा डीप घुस जाता है, बट SSC CGL में जो GK के एग्जाम्स होते हैं उस पे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो ऊपर ही ऊपर से पूछे जाते हैं, ठीक है, ज़्यादा डीप नहीं जाया जाता, स्पेशली करंट अफेयर्स में। तो आप लोगों ने करना क्या है, बेस्ट स्ट्रेटेजी क्या है यहाँ पर गाइस, आप लोग मनोहर पांडे की अरिहंत की बुक आती है एक 300-400 पेज की बुक है, वो बुक खरीद लो, ठीक है। और डेली उस बुक को आप लोगों ने इस अपने 8 घंटे से जीके के प्रिपरेशन के लिए एक्स्ट्रा टाइम नहीं देना है, ठीक है। करंट अफेयर्स आप लोगों ने पढ़ना है, बट न्यूज़पेपर रीड करना है ताकि आप लोगों की रीडिंग स्किल्स बने, आप लोगों के दिमाग पे थॉट आए, ताकि जब आप लोग डिस्क्रिप्टिव एग्जाम्स लिखो ना तब अच्छा तभी लिख पाओगे जब आप लोगों की रीडिंग स्किल्स है, ठीक है। आप लोग पढ़ते नहीं, वीडियो देखते हो तो रीडिंग स्किल्स आएंगी ही नहीं, आप लोगों को इंग्लिश पे भी प्रॉब्लम होगा, इंग्लिश के एग्जाम्स पे, और साथ ही साथ आप लोगों को वो थॉट्स भी डेवलप नहीं होंगे कि आप लोग अच्छा डिस्क्रिप्टिव लिख सको, ठीक है। तो न्यूज़पेपर पढ़ने की हैबिट डालो, वो अच्छा है आप लोगों के लिए, instead of watching current affair videos, ठीक है। करंट अफेयर्स के वीडियोस में बस टाइम वेस्ट होने वाला है, वन लाइनर कोई बता रहा है, कोई जो भी बता रहे हैं, सब टाइम वेस्ट है, क्लियर। आप लोगों ने बस एक न्यूज़पेपर लगा लो, कोई सा भी इंग्लिश का न्यूज़पेपर, और उसे पढ़ डालो दिन भर में, जब भी टाइम मिलता है उसे पढ़ते रहो दिन भर, अपने पास रखो, फ्री टाइम बहुत मिल जाता है दिन भर में। आप लोग खाना खा रहे हो, बगल में एक पेज खोल के लिखो, तब पढ़ लो, ठीक है। यार मोबाइल फ़ोन्स है उस पर पढ़ लो, ठीक है। मोबाइल फ़ोन्स पे न्यूज़पेपर आप लोगों के आ जाते हैं, ठीक है। बहुत तरीके हैं पढ़ने के न्यूज़पेपर के, कहीं से भी पढ़ लो, ठीक है। और एक मनोहर पांडे की बुक ले लो या लूसेंट की बुक ले लो, इन दोनों में से कोई सी भी बुक ले लो और उस बुक को पढ़ डालो, ठीक है। लूसेंट की बुक में कितने पेजेस है, 300-400 पेजेस है। मनोहर पांडे में 300-400 पेजेस है। इन 300-400 पेजेस को ही पढ़ो, ठीक है। जीके के पीछे ज़्यादा हाथ धो के मत पढ़ना, ठीक है। सही बता रहा हूँ मैं, अगर आप लोगों ने लूसेंट की बुक या मनोहर पांडे की बुक अच्छी तरीके से पढ़ा है तो इन 25 क्वेश्चंस में से आप लोग 17-18 क्वेश्चन सही करके ही आओगे, ठीक है। और अगर आपने IAS level की भी प्रिपरेशन कर रही ना, तब भी इन 25 में से आप लोग से 23 ही क्वेश्चन कर लोगे। बट टाइम ही गेम है प्रिपरेशन में। स्मार्ट जो होती है ना प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी, वो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, जो कि कोई डिस्कस नहीं करेगा। हर कोई बोलेगा ये बुक पढ़ लो, ये बुक पढ़ लो, ये बुक पढ़ लो। पढ़ना तो आपने गाइज, आप लोग कितना पढ़ सकते हो आप लोगों ने डिसाइड करना है। तो जो मैं स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ, सी एक मनोहर पांडे ले लो, ठीक है, जितनी पतली वाली मिल जाए उतनी अच्छी है और उसे पढ़ डालो, ठीक है। इस 25 में आप लोगों के 17-18 नंबर इजीली बन जाएंगे। क्लियर? एक्स्ट्रा टाइम देने की जरूरत नहीं है। से टोटल 8 घंटे की प्रिपरेशन है, तो जीके के लिए 1 घंटे से ज़्यादा टाइम नहीं देना है। 1 घंटे में आप लोग 2 से 3 टॉपिक आराम से पढ़ सकते हो अगर आप लूसेंट को फॉलो करते हो तो। क्लियर? तो जीके का सेक्शन क्लियर, कैसे आप लोगों ने प्रिपरेशन करना है। क्लियर? अब आते हैं next is your reasoning. See reasoning क्या होता है? रीजनिंग सी नाम पे ही छुपा है रीजनिंग। रीजनिंग आप लोगों की अच्छी कब होगी? जब आप लोग दिमाग यूज करोगे, प्रैक्टिस करोगे। मैं वीडियोस देखता हूँ रीजनिंग की, उस टाइम मुझे से सपोज वीडियोस देख लिया, कंसेप्ट सीख लिया, that's it. अब बार बार एक ही वीडियोस को देखने से कोई फायदा नहीं है। एक बार आपने वीडियोस देख लिया, आप लोगों के कंसेप्ट क्लियर हो गए कि चलो डाइस के क्वेश्चंस को ऐसे अप्रोच करना है, नंबर्स के क्वेश्चंस को ऐसे अप्रोच करना है, ठीक है। एक बार क्वेश्चन के साथ फेमिलियर हो गए से रीजनिंग के, उसके बाद reasoning is all about your practice guys. अगर प्रैक्टिस अच्छी है, पैटर्न आप लोगों को पता है, CGL में वही पैटर्न फॉलो हो रहा है। जो लोग नए हैं वो एक बार पुराने पेपर्स देख लेना, वहां से आप लोगों को पैटर्न के बारे में पता चल जाएगा। पैटर्न वही फॉलो हो रहा है CGL में, ठीक है, और वही पैटर्न ही फॉलो होगा। क्लियर? चाहे TCS exam लेने वाली है आप लोगों की, तब भी पैटर्न तो वही फॉलो होने वाला है। क्लियर? तो क्या बोल रहा हूं मैं, रीजनिंग प्रैक्टिस होता है गाइस, ठीक है। रीजनिंग के लिए क्या करना है आप लोग प्रिपरेशन, सी रीजनिंग के लिए 30 मिनट से ज्यादा टाइम नहीं देना है आप लोगों ने। 30 मिनट्स बाय मैक्सिमम रीजनिंग के लिए है। क्लियर? टॉपिक ही कितने हैं यार, 4-5 तो टॉपिक है रीजनिंग पे, वही आना है, कोडिंग, डिकोडिंग, एज, डाइस और वो फिगर रीजनिंग, क्या है उस पर कुछ भी नहीं है, ठीक है। 30 मिनट्स मोर देन सफिशिएंट। करना क्या है अब यहां पर आप लोगों ने, सी रीजनिंग के लिए कोई एक स्पेशल बुक नहीं है। पुराने जो भी एग्जाम्स के पेपर मिल जाए आप लोगों को, मार्केट में बहुत सारे पेपर्स अवेलेबल है, मॉडल पेपर अवेलेबल है आप लोगों के साथ, पुराने SSC CGL पे जो क्वेश्चंस आए हैं वो अवेलेबल है। उन क्वेश्चंस को आप लोगों ने प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस कैसे करना है? अब रीजनिंग के लिए क्या करना है, सपोज प्री का एग्जाम आने वाला है, ठीक है, तो आप लोगों ने क्या करना है, रीजनिंग का डेली एक सेट लगाना है, ठीक है। सी डेली रीजनिंग का एक सेट लगाना है आप लोगों ने, क्लियर। अगर डेली आप लोग रीजनिंग का एक सेट लगाते हो और आप लोग एग्जाम के टाइम तक 100 सेट लगा दिया होगा आप लोगों ने, ठीक है, 100 दिन भी प्रिपरेशन के मान के चलो, 100 क्या लगभग 150, 6 महीने तो लग ही जाते हैं प्रिपरेशंस के लिए, है ना। 6 महीने में 180 दिन होते हैं, 180 सेट आप लोगों ने सॉल्व किए होंगे ना रीजनिंग के, तो एग्जाम्स पे जो 25 क्वेश्चन आए होंगे ना, आप लोगों को 5 मिनट नहीं लगेंगे उसे सॉल्व करने में। बट करो तो सही, प्रैक्टिस किया हो तब तो होगा, खाली वीडियोस देखते रहोगे देखते रहोगे उससे नहीं होगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा गाइज। रीजनिंग के लिए कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, कुछ नहीं है रीजनिंग पे। रीजनिंग पे तो 25 में से 25 लाना ही है, मतलब ये मान लो कि रीजनिंग 180 सेट अगर करके गए हो ना, तो रीजनिंग में 25 में से 25 कोई नहीं रोक सकता आप लोगों के, ट्रस्ट मी, ठीक है। 50 नंबर ये फ्री के आप लोगों के लिए रीजनिंग वाला सेक्शन, तो मैं बोलता हूँ सही में फ्री के ये 50 नंबर, इसे मिस मत करना, इस पे एक भी कम नहीं होना चाहिए। कुछ नहीं है, दिन का आधा घंटा दो रीजनिंग के लिए, प्रैक्टिस करो। सपोज किसी दिन कोई एक स्पेशल टॉपिक को पढ़ना है तो उस दिन उस टॉपिक को उन आधे घंटे में प्रिपेयर कर लो। क्लियर? रीजनिंग क्लियर कैसे आप लोगों ने अप्रोच करना है एग्जाम को, ठीक है। अच्छा से चलो रीजनिंग पे भी 1 घंटा ही मैं दे देता हूं, तो 8 घंटे में से 1 घंटा जीके में गया, 1 घंटा रीजनिंग पे गया। अब आ जाते हैं मैथ्स और इंग्लिश पे। पहले मैं आप लोगों के साथ इंग्लिश डिस्कस करूंगा। अब यहां पर मैंने से 3-3 घंटे दिए हैं, मैथ्स के लिए 3 घंटे, इंग्लिश के लिए 3 घंटे। अच्छा, अब इंग्लिश पे 3 घंटे पे आप लोगों ने क्या करना है? सी इंग्लिश पे ही ज्यादातर बच्चे फंसते हैं। फंसते क्यों हैं? क्योंकि गाइडेंस प्रॉपर नहीं है, ठीक है, मिसगाइड हो जाते हैं और पता नहीं क्या पढ़ जाते हैं कि जिसकी वजह से सिलेक्शन नहीं होता। सी इंग्लिश में क्या पढ़ना होता है मैं आप लोगों को बताता हूं। सी इंग्लिश पे आप लोगों ने कुछ नहीं करना गाइस, ये बात का ध्यान रखना। सी इंग्लिश का पेपर 100% क्लियर होगा आपका। सबसे पहले तो वोकैबुलरी स्ट्रांग बनाना पड़ेगा आप लोगों को, अपनी वोकैबुलरी स्ट्रांग करनी ही पड़ेगी। जब तक वोकैब स्ट्रांग नहीं है तब तक इंग्लिश नहीं हो पाएगा आप लोगों से, ट्रस्ट मी, ठीक है। दूसरा जो बात है ग्रामर, और तीसरा जो है आप लोगों ने जो सेट मॉडल पेपर पे प्रैक्टिस कितना किया हुआ, ये 3 चीज बस। क्या है, वोकैबुलरी तो याद करनी है गाइस। बैरन की बुक उठा लो, 3500 वर्ड्स, उसमें से इंपॉर्टेंट वर्ड्स छांट लो, 2000 वर्ड निकल के आएंगे उसमें से, वो 2000 वर्ड को याद रख लो। क्लियर? 180 दिन है, 2000 तो डेली के 10 वर्ड भी याद रखोगे तो 1800 वर्ड याद हो जाएंगे। क्लियर? वोकैब में परेशानी नहीं होगी। ओके, ग्रामर में कितने टॉपिक है आप लोगों के? कुछ नहीं है ग्रामर पे गाइज।
टेंसेस पढ़ना है, ठीक है, मैं बता देता हूँ क्या है। टेंसेस पढ़ लो, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ लो, कंजंक्शंस पढ़ लो, ठीक है, प्रीपोजिशन पढ़ो ना पढ़ो कुछ नहीं है, ठीक है, और क्या है, बस यही है, ये तीन टॉपिक ही है, ये तीन टॉपिक ही पढ़ लो, मैं बता रहा हूँ ग्रामर के सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं, ठीक है। और जो ऐसे है ना आर्टिकल्स है और से एडजेक्टिव्स है, वो ऐसे ही पता चल जाते हैं यार आप लोगों को इंग्लिश पे सी। तभी मैं आप लोगों को बोल रहा था कि जीके की प्रिपरेशन में जो न्यूज़पेपर रीड करोगे उसे इंग्लिश में रीड करो, ठीक है। इंग्लिश में बार बार पढ़ा हुआ है ना, दिन में 1 घंटा इंग्लिश पढ़ा हो तो सेंटेंस जब पढ़ोगे ना तो उस पर एरर ऐसे ही पता चल जाएगा कि यार ऐसे सेंटेंस तो पढ़े नहीं, यहीं पे गलती है, ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि यहाँ पर गलती है। ग्रामर व्रामर कुछ देखने की जरूरत नहीं है, रीडिंग स्किल्स अच्छी है, रोज का 1 घंटा पढ़ रहे हो तो ऐसे ही पता चल जाता है कि यहाँ पर एरर है, क्लियर, ठीक है। तब भी आप लोगों को बेसिक ग्रामर एटलीस्ट आप लोगों ने पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। जो मेरे हिसाब से मुझे जो बुक आज तक जितने भी बुक्स मैंने पढ़े, मुझे जो बुक अच्छी लगी वो मिरर ऑफ कॉमन एरर्स ही सबसे अच्छी बुक है आप लोगों के एग्जाम्स के प्रिपरेशन के लिए मेरे हिसाब से, ठीक है। डॉक्टर अशोक कुमार सिंह की बुक है a mirror of common errors. अगर इस बुक को किया हुआ है तो ग्रामर के क्वेश्चन सारे सही हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि अच्छी बुक है, काफ़ी अच्छी बुक है, ठीक है। बाकी मैंने लेक्चर्स बनाए हुए हैं पुराने ग्रामर्स के, ठीक है, उन लेक्चर्स को देख लेना गाइज, ठीक है, आप लोगों के लिए सफिशिएंट है एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए वो लेक्चर्स ही, ठीक है, ओके। तीसरा मैंने जो लिखा है यहाँ पर लिखा है मैंने एग्जाम पेपर को प्रैक्टिस करना है। जैसे मैं बोला ना आप लोगों को कि रीजनिंग पे आप लोगों ने क्या करना है, हाँ, और एक्टिव वॉइस ग्रामर पे ही आ जाता है, एक्टिव वॉइस और डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ठीक है, दोनों पे मेरे लेक्चर्स है, वो लेक्चर्स देख लेना, 50 नंबर तो वहीं से हो जाएंगे। एंटोनिम सिनोनिम्स याद करा हुआ है, 30-40 नंबर वहां से हो जाए, ऐसे ही क्लियर हो जाता है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कुछ नहीं होता, वो पैरा जंबल क्या होता है, बच्चों वाला पैरा जंबल होता है, ठीक है, कुछ भी नहीं है, क्लियर। बट पढ़ो तो सही, बेसिकली वोकैबुलरी और ग्रामर पे ध्यान देना, वोकैबुलरी और ग्रामर पे ध्यान देना। तीसरी बात, इंग्लिश का भी डेली का एक प्री का सेट, डेली का एक मेंस का सेट अभी से लगाना शुरू करो। ये नहीं कि प्री क्लियर होने के बाद मेंस का सेट लगाऊंगा, अभी से एक प्री का सेट, एक मेंस का सेट, क्लियर। इंग्लिश के लिए लगाओ, इंग्लिश के लिए वोकैबुलरी याद करो, वोकैबुलरी के लिए 15 मिनट, ग्रामर के लिए से 30 मिनट्स ग्रामर के लिए एक दिन पे, ठीक है, और सेट लगाने के लिए 2 घंटे का टाइम, ठीक है, और बस इतना ही तो है इंग्लिश में, ठीक है। वोकैबुलरी, ग्रामर और सेट, ठीक है। डेली का एक प्री का सेट, एक मेंस का सेट 2 घंटे पे लगाना है। ग्रामर पढ़ना है डेली का, 40 मिनट्स ग्रामर को देना है, वोकैबुलरी पढ़नी है, ठीक है। और जैसे ये पैराजम्बल वाले क्वेश्चन है, ये सीखने थोड़ी है, ये तो सेट लगाओगे डेली का, ऐसे ही खुद में खुद ट्रिक डेवलप हो जाएगी आपको, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे खुद में खुद ट्रिक डेवलप हो जाती है गाइस, ट्रस्ट मी। डेली का अगर अब देखो ना यार 41.66% का आप लोगों का इंग्लिश आने वाला है, तो इंग्लिश के इंपॉर्टेंस को समझो गाइस आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे लोग क्या कर रहे हैं, बच्चे लोग जीके ही पढ़ते जा रहे हैं, जीके ही पढ़ते जा रहे हैं। यार जीके कितने नंबर का आ रहा है, 8% का जीके, पूरा टाइम वहीं पे वेस्ट कर दोगे, कहां से एग्जाम निकलेगा, मतलब ही नहीं एग्जाम निकलने का। क्लियर? टॉपिक के इंपॉर्टेंस को समझो, उसके वेटेज को समझो, उसके हिसाब से प्रिपरेशन करो। क्लियर? चाहे कोई कुछ भी बोले, आप लोग अब इतने बड़े हो, इतने समझदार हो कि आप लोग समझ सकते हो कि आप लोगों ने कैसे प्रिपरेशन करना है। कोई भी आप लोगों को मिसगाइड नहीं कर सकता गाइस। क्लियर? समझ में आ गया इंग्लिश की क्या प्रिपरेशन करनी है, वोकैबुलरी स्ट्रांग बनानी है, ग्रामर स्ट्रांग बनानी है, और डेली के एक सेट करना है प्री का, एक सेट करना है मेंस का। क्लियर? ठीक है, इंग्लिश भी क्लियर। ठीक है, ग्रामर के लिए मैंने आप लोगों को बुक बता दिया, mirror of common error doctor Ashok Kumar Singh की। वोकैबुलरी के लिए बैरन के लिस्ट से इंपॉर्टेंट वर्ड्स ढूंढ लेना, उसे याद कर लेना, that's it. Set आप लोगों को मॉडल पेपर और प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के जो भी पेपर होंगे वो लगा लेना आप लोगों को, ठीक है। ग्रामर के लेक्चर्स मेरे हैं अवेलेबल, ठीक है, उन्हें देख लेना, वो सफिशिएंट है। ओके, अब आ जाते हैं मैथ्स पे। ओके, मैथ्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 41.66% का मैथ्स भी है, ठीक है। तो आप लोगों ने मैथ्स को भी देने हैं 3 घंटे, ठीक है। अब इंग्लिश तो ऐसा है ना, इंग्लिश तो आप लोग सेट शुरू से ही लगा सकते हो, बट मैथ्स के अब ऐसा नहीं होता है। मैथ्स के अगर मैथ्स पढ़ा ही नहीं है तो सेट कैसे लगाओगे? क्यों? क्योंकि वो तो इंग्लिश तो जनरल होता है, रीजनिंग भी जनरल होता है, जीके के लिए तो सेट लगाने की जरूरत ही नहीं। बट मैथ्स पे आप लोगों को टॉपिक वाइज प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। अच्छा, अब बुक क्या फॉलो करना है, क्लियर? मैथ्स के लिए सी दो बुक आप लोगों के लिए सफिशिएंट होंगे, बट उन बुक्स पे जो मेथड्स है वो थोड़े आउटडेटेड मेथड हो चुके हैं, बट क्वेश्चन सफिशिएंट है, वो क्वेश्चन सफिशिएंट है आप लोगों के लिए, ठीक है। एक तो आप लोग नॉर्मल एक RS Agarwal या किरण की बुक उठा लो, ठीक है, और एक थोड़ी हायर मैथमेटिक्स हायर साइड के लिए आप लोग से ये सर्वेश कुमार की क्वांटम कैट उठा लो, ठीक है, थोड़ी हायर साइड के लिए, ठीक है। अब मैथ्स पे क्या है गाइज, आप लोगों ने मैथ्स को तो चैप्टर वाइज ही प्रिपेयर करना है, ठीक है। जैसे अलजेब्रा हुआ तो अलजेब्रा आप लोगों ने पढ़ लिया, अब यहाँ पर वीडियोस के कंसेप्ट आप लोगों के इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ऐसा है ना, मैथ्स आप लोग खुद से पढ़ने जाओगे ना तो थोड़ा परेशानी करेगा आप लोगों को, क्योंकि जो हायर अलजेब्रा है ना वो बुक पे अच्छी तरीके से पढ़ाया नहीं गया है। किसी भी बुक में मैं बोलूँ कि पर्टिकुलरली ऐसे अच्छे तरीके से पढ़ाया वैसा नहीं है, ठीक है। तो आप लोग क्या करो, यहाँ पर आप लोगों को वीडियो लेक्चर्स बहुत काम आएंगे, ठीक है। मैंने तो सारे वीडियो लेक्चर्स बना रखे हैं, चाहे वो पुराने हो 2016 के हो गाइस, बट मैथ्स थोड़ी चेंज हो रहा है, आप लोगों के बेसिक कंसेप्ट्स थोड़ी चेंज होंगे, कंसेप्ट्स तो वही रहेंगे ना। पहले भी हम लोग अलजेब्रा को वैसे ही सॉल्व करते थे, अभी भी हम लोग अलजेब्रा को वैसे ही सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। एग्जाम का लेवल थोड़ा सा टफ हो रहा है तो बच्चे लोग डर जा रहे हैं और एकदम हाई लेवल के क्वेश्चंस करने लग जा रहे हैं, उससे भी फायदा नहीं है गाइस। लेवल को ठीक ही रखो, ठीक है, बेसिक पे काम करो और उसके बाद एग्जाम के लिए सेट लगाओ। इस पे भी वही है। जैसे आप प्रिपरेशन कैसे करनी है, सी मैंने अलजेब्रा पढ़ा, ठीक है, मैंने अलजेब्रा पढ़ा एक बार, सी मैंने अलजेब्रा के 12 वीडियोस डाले हैं, आप लोगों ने वो 12 वीडियोस देख लिए इससे अलजेब्रा के, ठीक है। उन 12 वीडियोस को देखने के बाद 3 घंटे का टाइम है, उन 12 वीडियोस को देखने पे आप लोगों को कितना टाइम लगेगा, से 2 दिन लगा, 2 दिन पे आप लोगों ने सारे अलजेब्रा के वीडियोस देख लिए। उसके बाद अब आप लोगों ने प्रैक्टिस करना है गाइस, ठीक है। कराने को तो मैं क्या है, मैं आप लोगों को 50-100 घंटे का अलजेब्रा करा दूं, ठीक है, फायदा क्या होगा, वो खाली वीडियोस देखने से कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे ना। मैंने सिर्फ आप लोगों को एक बेस दिया है, ठीक है, उस बेस के ऊपर पिलर आप लोगों ने बनाना है, क्लियर। अगर मैं आप लोगों को उस बेस के ऊपर पिलर भी खड़ा करके दे दूं, क्या फायदा उससे, ठीक है, कुछ फायदा नहीं होगा उससे आप लोगों को, क्लियर। मैंने आपको बेस दिया है, उस बेस के ऊपर पिलर आप लोगों ने बनाना है, क्लियर। तो उस बेस को आप लोग यूटिलाइज करो। जैसे अलजेब्रा पढ़ लिया, 2 दिन लगे से अलजेब्रा के सारे वीडियोस आप लोगों ने कवर कर लिए, 2 दिन में पढ़ लिया, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद अलजेब्रा के क्वेश्चंस लगाओ, खुद में खुद लगाओ, 200 क्वेश्चंस लगाओ अलजेब्रा के, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर्स के क्वेश्चंस लगाओ, प्रीवियस ईयर्स मेंस पे आए हुए क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है। मॉडल पेपर्स खरीद लो, क्लियर, SSC CGL के मॉडल्स पेपर खरीद लो, ठीक है, वो लगाओ, ठीक है। तो एक हफ्ते लगा लो से अलजेब्रा में, एक हफ्ते तक अलजेब्रा करते रहो डेली के 3 घंटे गाइज, ऐसा खतरनाक परफेक्शन आ जाएगा अलजेब्रा में कि अलजेब्रा के क्वेश्चंस गलत ही नहीं हो सकते। उसके बाद ज्योमेट्री पे आ जाओ, ठीक है, लेक्चर्स हैं मेरे सारे अवेलेबल से लेक्चर, ज्योमेट्री के लेक्चर्स देखो, उसके बाद ज्योमेट्री के क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है, 5 दिन ज्योमेट्री के क्वेश्चंस लगाओ, फिर बीच में 2 दिन फिर आ जाओ अलजेब्रा और ज्योमेट्री दोनों लगाओ एक साथ, फिर ट्रिग्नोमेट्री करो, ट्रिग्नोमेट्री 5 दिन करो, उसके बाद 2 दिन बचते हैं, उन 2 दिन पे फिर से अलजेब्रा ज्योमेट्री ट्रिग्नोमेट्री तीनों लगाओ, ठीक है। उसके बाद से परसेंटेज पढ़ लिया आप लोगों ने, प्रॉफिट लॉस एंड डिस्काउंट पढ़ लिया, 5 टॉपिक पढ़ लिया, फिर 2 दिन का गैप, 2 दिन का आप लोगों को होल्ड दो, उन 2 दिन पे जितना पढ़ा था उसे दोबारा से आप लोग पढ़ो, समझ रहे हो ना कैसे आप लोगों ने पढ़ना है, ठीक है।
तो मैथ्स को आप लोगों ने ऐसे ही प्रिपेयर करना है गाइज। मैथ्स आप लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट है, 41.66% का मैथ्स है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चंक रख रहा है यहाँ पर आप लोगों के प्रिपरेशन पे, ठीक है। स्ट्रेटेजी क्या है मैथ्स को पढ़ने के लिए, मैंने आप लोगों को बता दिया है कि कैसे आप लोगों ने एक टॉपिक खत्म करा, से नंबर सिस्टम स्टार्ट किया, नंबर सिस्टम खत्म करा, क्लियर। उसके बाद सेकंड टॉपिक पे चले गए, percentage profit loss and discount, percentage profit loss and discount खत्म करा। उसके बाद तीसरे टॉपिक पे जाने से पहले एक बार दोनों टॉपिक को कवर कर लिया। सबसे पहले आप लोगों ने टॉपिक्स से वीडियो लेक्चर्स पे I guess मैंने पूरा मैथ्स कवर कर रखा है आप लोगों का, आप लोगों ने वहां पे टॉपिक पढ़ लिया, क्लियर, टॉपिक पढ़ लिया एक बार, ओके। उसके बाद बुक से आप लोगों ने प्रैक्टिस की, उसके बाद प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स के क्वेश्चंस आप लोगों ने प्रैक्टिस करना है, ठीक है। उसके बाद चैप्टर खत्म, उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर पे जाना है, वीडियोस देखने हैं, उसके बाद प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेने हैं, बुक से प्रैक्टिस कर लेना है, मॉडल पेपर्स प्रैक्टिस करना है, फिर थर्ड टॉपिक, फिर थर्ड टॉपिक में जाने से पहले एक बार फर्स्ट एंड सेकंड टॉपिक को रिवाइज करना है, फिर थर्ड टॉपिक पे आ गए, फिर fourth topic, fifth topic, topic तो आप लोगों को पता ही है, वही टॉपिक है, उसी हिसाब से आप लोगों ने प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो इस हिसाब से मैथ्स पे आप लोगों ने स्ट्रेटजी अपनी बनानी है, क्लियर, ठीक है। तो इस हिसाब से, अब इस हिसाब से अगर आप लोग प्रिपेयर करोगे गाइस तो SSC CGL के एग्जाम को इजीली आप लोग क्लियर कर लोगे। दो किसी भी एक टॉपिक के पीछे ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना। टॉपिक जिस हिसाब से टॉपिक है ना उसी हिसाब से उसे टाइम दो, ठीक है। अगर कोई चीज़ 8% का है और कोई चीज़ 42% का है तो ऑब्वियस सी बात है 42% को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है 8% के मुकाबले, क्लियर। बट लोग ऐसा नहीं कर रहे, लोग उस 8% के पीछे भाग रहे हैं जिसके कारण उस 42% को मिस कर रहे हो। आप लोग तो पेस्ट्रीज खाने के चक्कर में केक को मिस कर रहे हो, ठीक है। तो केक के पीछे जाना है, केक में से 10 पेस्ट्रीज निकल जाएगी, क्लियर। होपफुली आप लोगों को इस लेक्चर पे मैंने बेसिकली आप लोगों को बताया कि आप लोग कहां पर गलती कर रहे हैं और कैसे आप लोगों ने अपने आप को प्रिपेयर करना है cgl 2018 के लिए, क्लियर। होपफुली आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो YouTube के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए गाइज। ऑनलाइन गुरुजी के पुराने अगर आप लोग प्लेलिस्ट देखोगे तो उस पर आप लोगों को सारे ये वीडियोस अवेलेबल है, कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है SSC CGL के प्रिपरेशंस के लिए, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, सारे लेक्चर्स यहीं पे अवेलेबल है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर पसंद आया है तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिए ताकि आप लोगों की तरह दूसरे लोग भी जो प्रिपरेशन को लेकर परेशान हो रहे हैं उन लोगों को भी स्ट्रेटजी मिल पाए, ताकि वो लोग भी अच्छी तरीके से एग्जाम को प्रिपेयर कर पाए। Clear? Okay, thank you guys.